हेलो एवरीवन, हाय दोस्तों, नमस्कार। स्वागत करता हूं आपका डेवलपिंग सक्सेस यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों, जैसा कि हम डेली हर एक एग्जाम के लिए नया चैप्टर उठा रहे हैं और ऐसे ही आज भी हम लोगों ने इन एग्जाम्स के लिए जो कि आपके हाल फिलहाल में चल रहे हैं, चाहे वो सीयूईटी की बात हो, चाहे वो एसएससी के सीएचएसएल, सीजीएल और या फिर सीपीओ की बात हो, उन सब के लिए दोस्तों आज हम लाए हैं one of the most important जो कि प्रीवियस ईयर्स के क्वेश्चन पेपर्स में काफी रिपीट हुए हैं, and those are we called noun errors. जी हां, एक्चुअल में दोस्तों एरर्स जो होते हैं वो सभी पार्ट ऑफ स्पीच का अमेलगामेशन होता है, सभी पार्ट ऑफ स्पीच से मिलकर आते हैं। लेकिन यहां हम लोगों की टीम ने मेहनत करी कि ऐसे कितने एरर्स हैं जो कि प्रीवियस ईयर्स के क्वेश्चन पेपर्स में से रिपीट हुए हैं केवल एक चैप्टर्स में से, और वो है नाउन। तो वो वन चैप्टर नाउन, उसमें से काफी एरर्स रिपीट हुए हैं, हम उन एरर्स पर फोकस करेंगे। और इसी तरह आने वाले टाइम में दोस्तों हम प्रोनाउन, एडजेक्टिव, एडवर्ब उन चैप्टर्स को लेंगे जिनमें से सबसे ज्यादा एरर्स यूज होते हैं हमारे एग्जाम में। ठीक है, तो बहुत ही यूजफुल और फ्रूटफुल होने वाला है ये आपके लिए सेशन, तो मस्ती के साथ बने रहिए बिल्कुल लास्ट तक और हर एक एरर को ध्यान से देखिए। देखिए कि आप कितने एरर कर पाते हैं खुद से और बाकी जो नहीं कर पाते हैं वो यहां सीखेंगे। स्टार्ट करने से पहले वीडियो को एक बार लाइक जरूर कर लें और साथ ही साथ प्लीज इसे शेयर कर दें। और यदि अभी आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो भाई इतनी देरी क्यों, इस चैनल को जरूर सब्सक्राइब भी कर लें। ठीक है, लेकिन अपने सभी दोस्तों को बता दें कि क्लास स्टार्ट है और आप प्लीज इसे शेयर कर दें। तो मस्ती के साथ स्टार्ट करेंगे दोस्तों। प्रीवियस ईयर्स क्वेश्चंस एरर्स करेंगे आज नाउन के, जो कि पिछली क्लासेस में हम लोगों ने मिक्स एरर्स किए थे, लेकिन आज हम स्टार्ट कर रहे हैं उन्हीं सब एग्जाम को ध्यान में रखते हुए जो एग्जाम्स अब आने वाले हैं आपके लिए, तो उनमें कौन से एरर्स ऐसे हैं जो रिपीट मोड में यूज होते हैं। तो बिना टाइम वेस्ट किए हुए और बिना किसी बकवास के स्टार्ट करेंगे दोस्तों हम नंबर वन से। आप मस्ती से हर एक एरर को पढ़िए पहले, ठीक है, और उसके बाद मैं आपके लिए करूंगा। तो जल्दी से पढ़ लें एक बार। मैं आशा करता हूं कि आप सबने पढ़ लिया होगा ये एरर। आइए तो करें स्टार्ट। नंबर वन ने कहा the morale of the army was high because the news from the front were very encouraging. Full stop, no error. Writer ने कहा कि मोराल जो है आर्मी का, आर्मी की जो नैतिकता है वो क्या थी, वाज हाई, बहुत ऊंचाई पे थी, बहुत हाई थी, क्योंकि जो न्यूज थी फ्रंट से, सामने से, वो बड़े ही उत्साहपूर्ण थी, बड़ी ही उत्साहपूर्वक, उत्साह भर देने वाली न्यूज थी, इसीलिए आर्मी का जो मोराल था वो सबसे हाई था। यहां पे मोराल का मतलब होता है जोश, ठीक है। तो दोस्तों एरर क्या हुआ, बहुत ही सिंपल एरर है। The morale of the army was high. यहां पे मोराल सिंगुलर है और सिंगुलर के लिए वर्ब जो राइटर ने यूज की है वो वॉज यूज की है, तो ये बिल्कुल ठीक है, इसमें एरर नहीं है। मोराल सिंगुलर है, सिंगुलर के साथ वर्ब भी सिंगुलर लगी है, तो यहां कोई भी दिक्कत किसी प्रकार की नहीं है। लेकिन जब हम आगे बढ़ते हैं, because the news, आप सबको मालूम है कि न्यूज जो है वो दिखता प्लूरल है, लेकिन होता क्या है? Singular. News is a word which looks like a plural but it is used always as a singular. और चूंकि ये सिंगुलर नाउन है, because the news from the front were very encouraging. यहां न्यूज सिंगुलर है तो भाई वर्ब भी तो सिंगुलर होनी चाहिए। तो ये वेयर जो आया है किसके लिए आया है? न्यूज के लिए। तो यहां वेयर यूज ना करके आपको वॉज यूज करना है। और अब आपने करेक्शन कर दिया। मैं आशा करता हूं कि सबको क्लियर हुआ होगा ये हमने वॉज का यूज क्यों किया। हमने वॉज का यूज इसीलिए किया क्योंकि न्यूज जो वर्ड है वो सिंगुलर नाउन है और सिंगुलर के लिए सिंगुलर वर्ब यूज हुई। ठीक है, चलो नंबर सेकंड पे कूदते हैं। बिना किसी देरी के और बिना टाइम गंवाए हुए हम दोस्तों एरर करने वाले हैं। काफी सारे एरर हैं। चलिए, सेकंड ने कहा she misplaced her spectacle and is now feeling great difficulty in reading. उसने अपना स्पेक्टिकल, स्पेक्टिकल मतलब चश्मा, ठीक है, नजर का जो चश्मा होता है। क्या डिफरेंस होता है गॉगल और स्पेक्टिकल में? गॉगल कहलाते हैं दोस्तों धूप के चश्मे और स्पेक्टिकल कहलाते हैं नजर के चश्मे। तो राइटर ने कहा उसने मिसप्लेस कर दिया, उसने कहीं रख के भूल गई अपने स्पेक्टिकल को, अपने चश्मे को, और अब फील कर रही है बहुत ज्यादा कठिनाई पढ़ाई में, कुछ पढ़ना है उसको और उसके बाद चश्मा नहीं है, तो वो बहुत ग्रेट डिफिकल्टी फील कर रही है। नाउन का बहुत ही सिंपल एरर है ये, she misplaced her spectacle. दोस्तों ऐसा कोई भी नाउन जिसके दो पार्ट होते हैं, any kind of noun which has two similar parts, they are always used in plural. जी हाँ, exactly, goggles, spectacles, knickers, pants, trousers, slippers, ये सारे के सारे एस लिए हुए होते हैं। इनके साथ आप हमेशा दोस्तों प्लूरल नाउन यूज करते हैं। तो दोस्तों स्पेक्टिकल कोई वर्ड नहीं होता, ये होता है स्पेक्टिकल्स, केवल इतना एरर है। जी हाँ, एग्जैक्टली, काफी लोगों ने कर लिया होगा, she misplaced her spectacles. लेकिन यहां पे काफी दोस्त ऐसे भी हैं मेरे, मुझे बताइएगा कमेंट बॉक्स में लिख के कि कितनों ने यहां पे इसका आर कर दिया। यहां इसका आर नहीं होगा क्योंकि ये जो इस वर्ब है ये शी के लिए है, तो शी क्या है? She singular है, इसलिए वर्ब भी हमारी सिंगुलर आई, तो इज सही है, बस आपको स्पेक्टिकल का स्पेक्टिकल्स करना है। एम आई क्लियर सभी को? सिंपल था, बाकी यहां पे कहीं कोई दिक्कत नहीं है। नंबर थर्ड पे आ जाओ, चलो read number third slowly slowly but actively. Sentence ने कहा बच्चों, a farmer was leading oxes to his field. एक फार्मर, किसान जो था वो लीड कर रहा था ऑक्सेस, बैलों को अपने फील्ड में, for ploughing early in the morning, सुबह सुबह जोतने के लिए, खेत जोतने के लिए वो क्या कर रहा था? बैलों को हाँक रहा था, बैलों को चला रहा था। तो a farmer was, a farmer singular है, उसके लिए वॉज आया, वॉज के संग लीडिंग लगा हुआ है, पास्ट कंटिन्यूअस टेंस, कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन आपको नाउन के एरर में यह चीज अच्छे से मालूम होनी चाहिए कि बच्चों ऑक्स का प्लूरल ऑक्सेस नहीं होता, ऑक्स का प्लूरल ऑक्सन होता है। How many do you know this one?
How many of you do know this one कि ऑक्स का प्लूरल ऑक्सन होता है? Please write to the comment box. मुझे आप कमेंट बॉक्स में लिख के बताएँगे। तो यहाँ ऑक्सेस के प्लेस पे क्या हो जाएगा? ऑक्सन। एरर हो गया आपका पार्ट बी में। ठीक, चलो बाकी यहाँ कहीं भी कोई दिक्कत नहीं है। फॉर लगा हुआ है, प्रेपोजिशन के बाद यदि कोई वर्ब यूज होती है तो वो हमेशा आईएनजी फॉर्म में यूज होती है, इसीलिए प्लो जो है वो वर्ब है और ये वर्ब हमेशा आईएनजी फॉर्म में लगेगी क्योंकि फॉर के बाद है और फॉर प्रेपोजिशन है, प्रेपोजिशन के बाद आने वाली वर्ब हमेशा आईएनजी फॉर्म में होती है। Is it clear? चलो number next, read the sentence और बताएँ मुझे। एक बार सेंटेंस को पढ़ें और बताएँ क्या एरर होना चाहिए। सेंटेंस सिंपल है। सेंटेंस ने कहा the majority of the women teachers are persuading the principal to consider their demands. Writer ने कहा majority of the women teachers जो हैं, मतलब विमेन टीचर्स बहुत अधिक मात्रा में, मेजॉरिटी का मतलब है बहुसंख्यक, बहुत बड़ी मात्रा में जो विमेन टीचर्स हैं वो परसुएड कर रही हैं, लुभा रही हैं। परसुएड का मतलब है किसी को लुभाना, अट्रैक्ट करना। किसको? प्रिंसिपल को। क्या करने के लिए? कि विचार करे प्रिंसिपल उनकी डिमांड्स पे। मतलब उन प्रिंसिपल, आ, उन लेडी टीचर्स की कोई डिमांड होगी विमेन टीचर्स की, तो वो प्रिंसिपल से कह रही है कि मालिक प्लीज हमारी डिमांड को पूरा करो। तो इसके लिए वो परसुएड कर रही हैं, अट्रैक्ट कर रही हैं। तो दोस्तों majority of the women teachers, majority मतलब हो गया एक से अधिक, बहुत ज्यादा। टीचर्स प्लूरल है, जब टीचर्स प्लूरल है मेजॉरिटी बहुत ज्यादा को दिखाता है, तो भाई विमेन का प्लूरल भी तो विमेन होना चाहिए। ये वुमेन है और हमें करना है वुमेन। क्यों करना है? क्योंकि वुमेन ये सिंगुलर है, एम ए एन, आपको लगाना है M E N, women, plural बनाना है क्योंकि टीचर्स प्लूरल है, तो पूरा का पूरा कंपाउंड नाउन प्लूरल बन जाएगा। सो सेंटेंस ने कहा the majority of the women teachers are, अब यहाँ पे टीचर्स प्लूरल है इसलिए आर आ गया जो कि बिल्कुल ठीक है, तो एरर हमारा ए में है। आर के बाद वर्ब की आईएनजी फॉर्म लगी है, so no worry for that. Clear? चलो number 5, read the sentence carefully. Simple है, one of my friend came running to me, मेरा एक दोस्त भागता हुआ आया मुझ पे, and gave me this good news, और उसने मुझे ये अच्छी सी बहुत प्यारी सी न्यूज सुनाई। तो वन ऑफ my, आप सभी लोग जानते हैं कि वन ऑफ के बाद आने वाला नाउन हमेशा प्लूरल होता है। जी हाँ, एग्जैक्टली, वन ऑफ के बाद आने वाला नाउन हमेशा प्लूरल होता है, तो यहाँ फ्रेंड्स हो जाएगा ना कि फ्रेंड। आप चाहे कहें वन ऑफ my sister, तो बहनों में से एक बहन, तो वन ऑफ my sisters होगा ना कि सिस्टर होगा। या फिर आप यूँ कहें ये माई हटा दो यहाँ से, वन ऑफ द फिल्म, तो वन ऑफ द फिल्म नहीं होगा, वन ऑफ द फिल्म्स होगा, बहुत सारी फिल्म्स में से एक फिल्म। तो वन ऑफ के बाद आने वाला नाउन हमेशा प्लूरल होता है, ठीक है, लेकिन वर्ब हमेशा सिंगुलर होती है। लेकिन यहाँ पे verb past and definite came लगी है, तो भैया केम तो सिंगुलर भी है और प्लूरल भी है, तो उसमें दिक्कत नहीं है, लेकिन एरर ए में हो जाएगा क्योंकि फ्रेंड्स हो जाएगा ये। Next number 6, read the sentence and tell me what should be the error. बच्चों सेंटेंस ने कहा the issue are very complex and the problem is that, issue मुद्दा जो है वो बड़ा ही जटिल है, कॉम्प्लेक्स का मतलब होता है डिफिकल्ट, एंड द प्रॉब्लम और समस्या जो है वो क्या है कि they are bound to be obscured. ये जो मुद्दा है ना ये बंधा हुआ है किससे, और bound to be obscured by these hypocritical politicians. ये जो हाइपोक्रिटिकल, हाइपोक्रिटिकल पॉलिटिशियंस हैं इनके द्वारा ये नजरअंदाज किया हुआ है। तो राइटर ने क्या कहा, the issue are very complex. अब यहाँ पे बहुत सारे स्टूडेंट्स ये सोचेंगे कि सर इशू सिंगुलर है तो भाई वर्ब भी सिंगुलर लगा दें, सोचा ना, काफी लोगों ने सोचा। लेकिन एक बात बताओ, मैंने कर दिया the issue is very complex, तो कोई दिक्कत नहीं है, सही है बिल्कुल, हम इशू सिंगुलर है इसलिए आर को इज कर देंगे। लेकिन मेरे दोस्त प्रभु मालिक एक छोटी सी बात सोचो, जब इसको इज कर दिया तो very complex and the problem is that they, ये दे किसके लिए आया है, ये तो इशू के लिए आया है। अब यहाँ आपने इसको सिंगुलर बना दिया लेकिन ये तो प्लूरल बना हुआ है। अब दे का आप यदि इट करोगे तो एक सेंटेंस में दो एरर नहीं हो सकते, तो इसीलिए सिंपल सा हम यहाँ इश्यूज कर देंगे। हम इश्यूज को यदि प्लूरल बना दें तो सेंटेंस पूरा सही हो गया। ये आर हो गया और ये दे लगा हुआ है क्योंकि ये दे इश्यूज के लिए है। तो सेंटेंस क्या हो गया, the issues are very complex and the problem is that they are, मतलब issues are bound to be obscured by the hypocritical politicians. That's it. Simple. Yo yo, come on, number next. नहीं समझ में आए बच्चों तो मुझसे पूछ लीजिएगा, पढ़िए इसको और बताइए क्या एरर होना चाहिए। An earthquake is a natural phenomena, nobody can check it, be sure. Earthquake जो है, भूकंप जो है, वो एक नेचुरल प्राकृतिक आपदा है, कोई इसको लेकिन वो नाप नहीं सकता, कोई जान नहीं सकता कब आने वाला है। सो राइटर ने कहा an earthquake is a natural phenomena. मैं आपको बता दूँ दोस्तों, कुछ नाउन ऐसे होते हैं जो हम नॉर्मली यूज करते हैं लेकिन वो होते प्लूरल हैं, तो फिनोमेना उन्हीं नाउन में से एक है। फिनोमेना जो है दोस्तों वो प्लूरल नाउन होता है, इस चीज को आप लिख लेंगे, और इसका सिंगुलर होता है फिनोमिनन।
ठीक है, फिनोमिनन सिंगुलर है और फिनोमिना प्लूरल है, तो यहाँ पे एन अर्थक्वेक सिंगुलर की बात हुई है तो सिंगुलर के लिए सिंगुलर नाउन आएगा, फिनोमिना के प्लेस पे आप यूज करेंगे फिनोमिनन, एंड दैट्स इट। ठीक, चलो नंबर 8 आ जाओ। Come on, what should be the right error? All the evidence against him were rejected by the high court. Writer ने कहा उसके द्वारा जितने भी एविडेंस थे against him were rejected by the high court, वो हाई कोर्ट के द्वारा क्या कर दिए गए, रिजेक्ट कर दिए गए। तो पहले आपको समझना यह है कि राइटर ने कहा ऑल द एविडेंस। अब यहाँ पे काफी लोग ये सोचते हैं कि यार ऑल द एविडेंस है, ऑल लगा हुआ है तो एविडेंसेस कर दें। अब ऑल द एविडेंसेस कर दोगे तो all the evidences against him were rejected by the high court, high court के द्वारा रिजेक्ट कर दिए गए। तो आपको मालूम होना चाहिए कि एविडेंस जो है वो एक एब्स्ट्रैक्ट नाउन है, एविडेंसेस कुछ नहीं होता। तो हम यदि कहें all the evidence against him was rejected, जी हाँ, एविडेंस चूँकि एब्स्ट्रैक्ट नाउन है ये, तो इसके लिए आप हमेशा सिंगुलर वर्ब यूज करेंगे। So it should not be was, it should, sorry, it should not be were, it should be was. ये हमेशा वाज रहता है। तो all the evidence against him was rejected and that should be the right answer. क्यों? क्योंकि एब्स्ट्रैक्ट नाउन, इस चीज को लिख लेंगे आप लोग, and material noun, right? Abstract noun और मटेरियल नाउन दोस्तों, ये दोनों अपने साथ, ये दोनों क्या होते हैं, ये दोनों ही सिंगुलर होते हैं। जस्ट रिमेंबर, कोई भी एब्स्ट्रैक्ट नाउन हो कोई भी मटेरियल नाउन हो, यह हमेशा सिंगुलर होता है, इसीलिए वर्ब भी सिंगुलर ही लेगा, तो इसीलिए वर्ब का वॉज हो गया। ठीक है, चलो नंबर 9 करो। कम ऑन my chipmunks, कूद जाओ जल्दी से, बताओ क्या एरर होना चाहिए। The doctor declared that the patient's intestine was not working properly and so she needed medical treatment for a long time. Writer ने क्या कहा? राइटर ने कहा द डॉक्टर डिक्लेयर्ड, डॉक्टर ने डिक्लेयर किया, क्या डिक्लेयर किया कि पेशेंट की जो इंटेस्टाइन है, पेशेंट की जो आंतें हैं, वाज not working properly, वो अच्छे से काम नहीं कर रही थी, एंड और इसलिए सो she needed, उसे जरूरत थी मेडिकल ट्रीटमेंट की लंबे समय से। तो इसके लिए आपको एक छोटी चीज समझनी पड़ेगी जो कि नाउन में होती है ये। The doctor declared that the patients, patient की इंटेस्टाइन, हमारे शरीर में बच्चों कितनी इंटेस्टाइन होती हैं? आप लोगों ने बायोलॉजी पढ़ी है तो एट्थ नाइन्थ में पढ़ा होगा। There are the two intestines, number one is a large intestine and the second is small intestine. ठीक है, छोटी आंत और बड़ी आंत। तो यहाँ इंटेस्टाइन कोई वर्ड नहीं होता, यह हमेशा इंटेस्टाइन्स होता है। So therefore we have to use एक पर्टिकुलर नाउन यूज करना है, एक सही नाउन जो कि इंटेस्टाइन्स हो गया। अब इंटेस्टाइन्स हो गया तो the doctor declared that the patient's intestines were, अब इंटेस्टाइन्स प्लूरल है तो यहाँ वॉज का वेर हो जाएगा। क्यों हो गया वेर? क्योंकि जब नाउन प्लूरल है तो वर्ब भी प्लूरल लगेगी। तो वर नॉट वर्किंग प्रॉपरली, क्या काम नहीं कर रही थी? इंटेस्टाइन्स काम नहीं कर रही थी। ठीक, चलो नंबर टेन, टन टन, जल्दी से बताएँ क्या एरर होना चाहिए। Children are prone to making mischiefs. सबसे पहले तो एक चीज ध्यान रखें, काफी लोगों को दिक्कत है स्टूडेंट्स को कि टू के साथ सर कभी आईएनजी नहीं होता, तो हम टू के संग मेक का यूज करेंगे ना कि मेकिंग का। यदि आप ऐसा सोच रहे हैं तो बिल्कुल गलत है। ऐसा इसीलिए क्योंकि प्रोन टू ये एक ऐसा वर्ड होता है जो अपने साथ हमेशा वर्ब की आईएनजी फॉर्म लेता है, इसीलिए यहाँ पे मेकिंग लगा हुआ है। मेरे अंदाज से शायद सबको समझ में आ गया होगा। फिर से रिपीट करूँगा, प्रोन टू एक ऐसा वर्ड होता है जो अपने साथ वर्ब की आईएनजी फॉर्म लेता है, तो ये सही है, ये गलत नहीं है। चिल्ड्रन प्लूरल है तो प्लूरल के संग आर लगा। Children are prone to making mischiefs, बच्चे जो हैं उनको आदत है क्या करने की, शैतानी करने की, mischief. If they have nothing, यदि उनके पास कुछ भी काम करने को नहीं है तो। सीधी सी बात है, अपने घर के बच्चों को देख लो, अरे खुद को ही देख लो भाई, यदि बच्चे हो तो। नहीं है कुछ तो जबरदस्ती घर में यहाँ से वहाँ फिरते रहोगे, ऊधम मचाते रहोगे। तो यही सेंटेंस ने कहा, लेकिन एरर क्या है दोस्तों? मिसचीफ एब्स्ट्रैक्ट नाउन है। जी हाँ, अभी भी हमने रूल किया था कि एब्स्ट्रैक्ट नाउन कभी भी प्लूरल नहीं होते, तो मिसचीफ एक एब्स्ट्रैक्ट नाउन है जो कि सिंगुलर होना चाहिए, तो मिसचीफ होगा ना कि मिसचीफ्स होगा, ठीक है ना। तो just remember this one is abstract noun. I hope that everybody is clear with this. यदि क्लियर है तो जल्दी से आ जाओ नंबर 11 पे। Come on, what must be the error? The sceneries of Kashmir is more beautiful than that of Darjeeling. No error. Sentence ने कहा सीनरीज जो है कश्मीर की इज मोर ब्यूटीफुल। एक जगह आप सीनरीज भी कह रहे हैं, एक जगह आप इज भी लगा रहे हैं, या तो इज हटा दो या सीनरी हटा दो, क्या होना चाहिए? जी हाँ, एग्जैक्टली, हम सबको पता होना चाहिए कुछ नाउन ऐसे होते हैं जिनका कभी प्लूरल नहीं होता। फर्नीचर का फर्नीचर्स नहीं होता, सीनरी का सीनरीज नहीं होता। तो दोस्तों यहाँ सीनरी होगा ना कि सीनरीज होगा। तो we have to use scenery rather than saying sceneries. The scenery of Kashmir is more beautiful. Is सही है क्योंकि ये वर्ड हमेशा इज लेते हैं, सिंगुलर लेते हैं। तो the scenery of Kashmir is more beautiful than, T H N than लगा हुआ है, इसीलिए यहाँ पे कंपैरेटिव डिग्री मोर लगी हुई है ब्यूटीफुल की। जहाँ देन होता है वहाँ मोर आता है, कंपैरेटिव डिग्री लगाते हैं। सो दैट्स इट, इसीलिए आंसर हमारा क्या हो गया, ए में एरर हो गया। चलो number 12, what must be the error in number 12?
क्या एरर होना चाहिए नंबर 12 में? सेनेस ने कहा I do not think it is your house, it is somebody's else. ये एरर है दोस्तों कंपाउंड नाउन का, समबडीज एल्स नहीं होता, समबडी एल्स होता है। कंपाउंड नाउन में यदि आप किसी कंपाउंड नाउन को जब पॉजेसिव केस बनाते हैं तो उसके लास्ट वाले वर्ड में अपोस्ट्रोफी एस लगाते हैं। जैसे मान लीजिए मैं आपसे कहूँ मेड सर्वेंट का पॉजेसिव बनाइए, तो मेड सर्वेंट का पॉजेसिव मेड्स नहीं होगा, मेड सर्वेंट्स ऐसे करके होगा, ठीक है। सो जस्ट रिमेंबर, इसी तरह समबडी एल्स का समबडी एल्स होना चाहिए, लेकिन यहाँ पे अब आपको क्या यूज करना है, S, somebody else's, and that should be the answer. So I do not know, I के संग आई प्लूरल है तो do not लगा, सही है। I do not think, मुझे नहीं लगता है, it is your house, it के लिए इज लगा है, ठीक है, ये तुम्हारा घर है। It is, ये किसका घर है, किसी और का घर, तो यहाँ पे घर नहीं लिखा, लेकिन सिंपल सा है कंपाउंड नाउन में it is somebody else, that's it. Number 13, come on everybody, what should be the right error? जल्दी से पढ़ें क्या होना चाहिए। सेनेस ने कहा the committee is divided over the issue of his appointment and this has resulted in much rancor among its members. Sentence बहुत सिंपल है, कमिटी डिवाइड हो गई एक इश्यू को लेके अब एक व्यक्ति के अपॉइंटमेंट पर, और इस चीज का रिजल्ट क्या हुआ कि उन लोगों में, कमिटी के मेंबर्स में बहुत ज्यादा घृणा बैठ गई एक दूसरे के प्रति। तो आप सभी जानते हैं जब कमिटी का डिसीजन, कमिटी के जितने भी मेंबर्स हैं, जस्ट अ सेकेंड, हम्म, जब कमिटी का डिसीजन एक होता है, यदि कोई कमिटी है और उसका डिसीजन एक है, तो आपको हमेशा मालूम होना चाहिए कि वो कमिटी क्या होगी, वो हमेशा सिंगुलर यूज होगी। दोस्तों just a second, okay no worry. जब पूरी कमेटी के मेंबर्स हैं और उनका डिसीजन एक होता है तो वर्ब हमेशा सिंगुलर लगती है, लेकिन जब वही कमेटी के मेंबर्स का डिसीजन अलग-अलग हो जाए, कुछ लोग कह रहे हैं कि भाई नहीं हम एग्री नहीं करते तुमसे, कुछ लोग कह रहे हैं कि हाँ भाई हम भी एग्री नहीं करते, हम तो कुछ और कहेंगे, तो जब उनके डिसीजन डिवाइड हो जाए तो वर्ब हमेशा प्लूरल लगती है। तो वही यहाँ पे हुआ, आपने देखा कमेटी है और डिवाइड हो रही है, तो इसके प्लेस पे क्या आना चाहिए, आर आना चाहिए, इज हट जाएगा, the committee are divided, committee is नहीं होगा, the committee are divided over the issue of his appointment. Clear? चलो इस रूल को ध्यान रखेंगे। नंबर 14, 14 ने कहा owing to his heavy engagement he could not write even two third of the book. बहुत ज्यादा बिजी होने के कारण वो नहीं लिख सका अपनी किताब का दो तिहाई भाग, of which the publication was expected before January. जो पब्लिकेशन जो है वो जनवरी से पहले एक्सपेक्ट कर रहा था, बहुत ज्यादा बिजी होने के कारण। Owing to his heavy engagement, heavy engagement का मतलब है किसी भी चीज में बिजी होना, और ओइंग टू का मतलब क्या होता है बच्चों? ओइंग टू जो है वो सिनोनिम होता है ड्यू टू प्रपोजिशन का। ड्यू टू मतलब के कारण। So owing to his heavy engagement he could not write even two third. Noun का एरर है, टू थर्ड कुछ नहीं होता, टू थर्ड्स होता है। जस्ट रिमेंबर, जी हाँ, इसको लिख लें कहीं कॉपी पेन के साथ कि two thirds is a right answer, two third कुछ नहीं होता। वन थर्ड हो सकता है लेकिन टू थर्ड इज नथिंग, ठीक है, टू थर्ड्स एस लग जाएगा। Number 15, come on everybody, my chipmunks. Alumnus of the college are invited to college functions every year. College के जो पूर्व छात्र हैं, एलमनस का मतलब होता है पूर्व छात्र, old students of the college. College के जो पूर्व छात्र हैं उनको इनवाइट किया जाता है कॉलेज फंक्शंस में प्रत्येक साल। तो एक बात आप ध्यान रखें, एलमनस जो है वो सिंगुलर होता है और इसका प्लूरल होता है एलमनाई। एलमनाई प्लूरल है किसका? एलमनस का, और इनका मतलब क्या होता है? पूर्व छात्र। तो alumnus, just I am writing down here for you all, singular, alumni is plural. तो एलमनाई एक प्लूरल वर्ड है और प्लूरल है, और यहां पे आप बात कर रहे हैं alumnus of the college are, are plural है, तो यहां एलमनाई लगेगा ना कि एलमनस लगेगा। अच्छा, इसमें एक चीज और, आप में से काफी स्टूडेंट्स ये सोच रहे होंगे कि सर हम वहां पे आर का इस कर दें, सिंगुलर कर दें तो क्या दिक्कत है? नहीं कर सकते। कॉलेज के फंक्शन में वो कह रहा है प्रत्येक साल, क्या आप किसी एक ही बच्चे को बुलाओगे? अरे ऐसा कैसा कॉलेज है भाई? कॉलेज के फंक्शन में तो हम सभी स्टूडेंट्स को बुलाते हैं ना, तो प्लूरल आना चाहिए। Alumni of the college are invited, तो एलमनाई है, प्लूरल है, इसीलिए आर आया, ठीक है। तो एरर किसमें हो गया? ए पार्ट में। चलो नंबर 16 बच्चों, कम ऑन जल्दी बताओ क्या एरर होना चाहिए नंबर 16 में।
सेंटेंस ने कहा if a student needs advices about career he or she should consult the career officer. Writer ने कहा यदि स्टूडेंट को जरूरत है किसकी सलाह की, if a student needs advices, तो वही वाली बात आ गई, एब्स्ट्रैक्ट नाउन है। क्या आप एडवाइस को छू सकते हैं? किसी ने सलाह दी तो क्या आप उसे छू सकते हैं, देख सकते हैं, महसूस कर सकते हैं, छू नहीं सकते। तो जो चीज टच नहीं कर सकते वो एब्स्ट्रैक्ट नाउन कहलाती है। और एडवाइसेस जो है उसके लिए ध्यान रखना है कि ये एब्स्ट्रैक्ट नाउन है, इसीलिए प्लूरल नहीं होगा, because no abstract noun can made easily plural. उसको आप इजीली प्लूरल नहीं बना सकते, वो हमेशा सिंगुलर रहेगा। So if a student needs advice, not advices, about career, he or she should consult the career officer. That should be the right answer. A. Number 17 बच्चों, come on, what should be the right answer of number 17? All the chief minister are responsible for the pitiable condition. Pitiable का मतलब होता है दयनीय दशा of their states. अपने अपने राज्यों के लिए जितने भी चीफ मिनिस्टर्स हैं वो बड़े पिटिएबल दयनीय दशा में हैं। तो राइटर ने कहा ऑल the chiefs ministers. अब चीफ्स मिनिस्टर्स कंपाउंड नाउन है। कंपाउंड नाउन में जब आप प्लूरल बनाते हैं कंपाउंड नाउन को तो उसके मेन वर्ड में एस लगाते हैं, ना कि हर एक वर्ड में। तो चीफ्स मिनिस्टर का प्लूरल चीफ मिनिस्टर्स होता है, ना कि चीफ्स मिनिस्टर्स होगा। तो चीफ्स में से एस हट जाएगा और मिनिस्टर्स में एस लगेगा, तो chief ministers should be the right answer. A में एरर हो गया। क्लियर हुआ? All the chief ministers are responsible. Ministers plural है तो इसलिए आर आएगा, इसमें कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन कंपाउंड नाउन को प्लूरल बनाने के लिए मिनिस्टर्स में एस लगेगा, ना कि चीफ में। नेक्स्ट बच्चों नंबर 18, बहुत सिंपल है 18। Cattles were grazing in the meadows near our farm. जो कैटल्स हैं, मवेशी जो हैं, वो चर रहे थे चारागाह में हमारे फार्म के नजदीक, हमारे फील्ड के नजदीक, हमारे मैदान के नजदीक। तो राइटर ने कहा कैटल्स वेयर ग्रेजिंग। कैटल्स जो है दोस्तों वो कौन सा नाउन है? कलेक्टिव नाउन है। और ये कलेक्टिव नाउन ऐसे होते हैं जो कि अपने पीछे एस और ईएस नहीं लेते, ये जैसे हैं वैसे के वैसे रहते हैं, ये हमेशा प्लूरल रहते हैं। तो कैटल अपने आप में प्लूरल है, there is no need to make it plural by writing down और एडिंग एस। तो कैटल कहेंगे, कैटल्स कुछ नहीं होता। तो एरर हो गया ए में, कैटल वेयर ग्रेजिंग। ठीक, चलिए नंबर 19 बच्चों, 19 ने कहा although she has studied English for almost a year, she has yet to learn the alphabets. आप सभी ने बचपन से पढ़ा है कि भाई A to Z, A to Z ये क्या कहलाता है? ये अल्फाबेट कहलाते हैं, ना कि अल्फाबेट्स कहलाते हैं। ए बी सी डी से लेके एक्स वाई जी तक हम लोगों ने क्या पढ़ा है? हम लोगों ने पढ़ा है ये अल्फाबेट होंगे, ना कि अल्फाबेट्स होंगे। तो भाई सीधी सी बात है, नाउन के एरर में ये बिल्कुल गलत है। Alphabets should be no word, it should be alphabet. तो आंसर हो गया सी।
ठीक है ना? यदि स्टिल कोई क्वेश्चन है तो please don't have any kind of blush, ask me over there. Number 20, come on, पढ़ें और बताएं। राइटर ने कहा, he says that a 2 miles walk always keeps him healthy and fresh. वो कहता है कि 2 मील की जो वॉक है वो हमेशा उसे स्वस्थ, हेल्दी और तरोताजगी से भरा रखती है, फ्रेश रखती है। He says that a 2 miles walk always keeps him healthy and fresh. सभी को पता है क्या होना चाहिए। He says, he singular है तो सेज आया, कोई दिक्कत नहीं है, सही है। That connector की तरह यूज हुआ है। अ 2 माइल्स वॉक, दोस्तों एक चीज ध्यान रखनी है, अ 2 माइल वॉक होगा, 2 माइल्स वॉक नहीं होगा। दोस्तों सिंपल सी बात है, ये जो नाउन है ये कंपाउंड नाउन की तरह यूज हो रहा है, तो यहां पे माइल जो है वो एक एडजेक्टिव का काम कर रहा है, और जब एडजेक्टिव का काम माइल करेगा तो एडजेक्टिव कभी भी प्लूरल नहीं होते। इस बात को आप कंठस्थ कर लें। संसार का कोई भी एडजेक्टिव ऐसा मुझे बता दीजिए जो प्लूरल होता हो, कोई नहीं होता ना। तो भाई ये माइल्स प्लूरल क्या कर रहा है, माइल्स नहीं होगा, माइल होगा। हां, यदि आप यहां पे वॉक ना लिखें, आप सिंपल सा लिखें अ 2 माइल, तो आप कह सकते हैं 2 माइल्स। आप 2 माइल्स, क्योंकि माइल्स वहां पे नाउन का काम करेगा, राइट। यदि मैं आपसे कहूं 1 माइल तो ये सही है। यदि मैं आपसे कहूं 2 या 3 माइल तो ये माइल्स होगा, ये सही है। ये दोनों क्यों सही हुए? क्योंकि यहां पे माइल जो है वो नाउन है, ये नाउन है यहां पे, और यहां पे माइल्स जो है नाउन है, लेकिन यहां माइल्स एडजेक्टिव है क्योंकि वॉक को क्वालिफाई कर रहा है ये, राइट। इसीलिए हम यहां पे माइल्स में से एस हटा देंगे। Is it clear? Sure. So दोस्तों ये थे आज के 20 एरर्स। मैं आशा करता हूं कि आप सबको बहुत ही अच्छे से समझ में आए होंगे। यदि कहीं कोई डाउट है, कहीं कोई क्वेश्चन है तो आप मुझसे पूछ लीजिएगा। और हाँ, इसमें एक छोटी सी चीज और बताना चाहूंगा मैं आपको। अभी इसमें 30 एरर्स हैं, ठीक है, लेकिन मैंने आपको 20 ही कराए हैं, बाकी 10 एरर्स ये आपके होमवर्क के लिए हैं। तो just, just remember and keep in your mind कि उन 10 के आंसर्स आप मुझे देंगे किसमें, कमेंट बॉक्स में। आपको इसकी पीडीएफ मिल जाएगी, राइट। आप बिलो लिंक देख सकते हैं कि इसकी पीडीएफ आपको अवेलेबल है। और मस्ती के संग बाकी 10 एरर्स करेंगे और मुझे दिखाएंगे, शो करेंगे, so that I can come with the right answers whether you have done right और wrong. If you have done और if you have attempted wrong then I will let you know the right answers, ठीक है। So thank you for today. मस्त रहिए, आबाद रहिए और मस्ती के संग पढ़ते रहिए। वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करिए।